ब्राह्मण का धन है तप, गुरुदेव का अपने अंग अवयवों से पत्र स्नेह। मित्रों, किसी व्यक्ति का ब्राह्मण होना और व्यक्तित्व से ब्राह्मण होना दोनों ही बड़ी विशेषकर बात है। ब्राह्मणत्व जीवन में होने का अर्थ किसी जाति या कुल से संबंधित नहीं है। यह तो व्यक्ति के गुण, कर्म और स्वभाव पर निर्भर करता है। जिसके विचारों में उत्कृष्टता, वाणी में मधुरता, व्यक्तित्व में शालीनता है, सौम्यता तथा विनम्रता है, व्यक्तित्व में चमक है, जो वाणी से नहीं अपने आचरण से सीख दे, वही सच्चे अर्थों में ब्राह्मण है। जब व्यक्ति का आत्मिक स्तर ऊपर उठता है तो उसका व्यक्तित्व कैसा होता है, इसका उल्लेख आइए जानते हैं आज के इस पत्र के माध्यम से। गुरुदेव का अपने अंग अवयवों से पत्र स्नेह। दिनांक 1 अक्टूबर 1963। हमारे आत्मस्वरूप, आपका पत्र मिला। आपकी नवरात्रि साधना स आनंद संपन्न हुई, यह बड़े ही संतोष की बात है। ब्राह्मण का धन तप ही है। आप जिस मार्ग पर चल रहे हैं उससे आपका तो कल्याण होना ही है। जो लोग संपर्क में आवेंगे उनका भी हित साधन होगा। फूल में जहाँ सुगंध होती है वहाँ अनेकों भौरे आ जाते हैं। मीठे पर अनेकों चींटी आती हैं। चुंबक के आसपास कितने ही लोहे के टुकड़े खिंच आते हैं। आपकी आत्मा ढाई सौ तीन सौ को ही नहीं, आगे चलकर लाखों करोड़ों को प्रकाश एवं मार्गदर्शन देने वाली है। पवित्र आत्माओं का तप सब प्रकार सार्थक ही होता है। आपका उठता हुआ आत्मिक स्तर देखकर हमारी आत्मा को कितना संतोष होता है, इसका उल्लेख पत्र की पंक्तियों में संभव नहीं। आपका जीवन लक्ष्य सब प्रकार पूर्ण हो, यही कामना निरंतर बनी रहती है। सब स्वजनों को हमारा आशीर्वाद और माता जी का स्नेह कहें। श्री राम शर्मा। प्रियजनों, गुरुदेव ने हम सबको ब्राह्मण होने का श्रेय दिया। जो उनसे जुड़े वो ब्राह्मण हो गए। जिसने उनके विचारों को अपना लिया उनके जीवन में सच्चा ब्राह्मणत्व आ गया। इसीलिए तो गुरुदेव ने पत्र में कहा कि ब्राह्मण का धन तप ही है। धन्यवाद। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।